हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। CTD-T 40 बटा छः दो पाँच टैबलेट में दो दवाएं मौजूद हैं जो हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करती हैं। ब्लड प्रेशर को कम करने से भविष्य में हार्ट अटैक या स्ट्रोक होने के आपके जोखिम को कम करने में मदद मिलती है। आप CTD-T 40 बटा छः दो पाँच टैबलेट को भोजन के साथ या भोजन के बिना ले सकते हैं। डोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें। जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है। इसमें डायूरेटिक वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है, इसलिए सोने के चार घंटे पहले इस दवा को लेने से बचना बेहतर रहता है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तब भी अधिक लाभ के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें। आमतौर पर हाई ब्लड प्रेशर में लक्षण नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका हार्ट अटैक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है। सबसे सामान्य साइड इफेक्ट चक्कर आना है। अन्य साइड इफेक्ट हैं मिचली, डायरिया, दस्त, सिरदर्द और ब्लड लिपिड में बदलाव होना। बार बार पेशाब आना इस दवा का साइड इफेक्ट नहीं है। यह क्लोरथेलिडोन का उद्देश्य है और यह आपके ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है। आपको अन्य साइड इफेक्ट का अनुभव हो सकता है, लेकिन अधिकतर दुर्लभ हैं। आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले लीफलेट को ज़रूर पढ़ें और अगर आप साइड इफेक्ट से परेशान हैं या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपकी खुराक को एडजस्ट करना या किसी अन्य दवा को ट्राई करना संभव हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान इस दवा को लेने की सलाह नहीं दी जाती है। अगर आपको किडनी या लिवर की बीमारी, हृदय में समस्या या डायबिटीज है तो आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए। शराब पीना आपके ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है और इससे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।